हेलो फ्रेंड्स मैं सुधानिशू आप सभी का एक बर फिर सवागत करता हूं आपके चैनल फ्यूचर विद नेचर में आज हम बनाना सिखेंगे सैक्विलिंट्स के लिए गार्डन स्वाइल कैसे बनाए उसके लिए हमें ये इंग्रीडिंट्स चाहिए जिसमें पहला है एक अक्सिल्स कैल्शियम के लिए बहुत ही अच्छा होता है दूसरा है बदरपुर या मौरंग तीसरा है परलाइट जिसके बारे में मैं डेटेल में बात कर चुका हूं ये है कोल पीसिज चोटे-चोटे स्मॉल पीसिज ऑफ कोल ये आप देख पा रहे हैं ये है बोन मेल इन सभी की जैनकारी मैं अपने लास्ट वीडियो में दे चुका हूं और ये लास्ट वर्मी कंपोस्ट या जो भी आपके पास कंपोस्ट मौजूद हो वर्मी कंपोस्ट हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि वर्मी कंपोस्ट बहुत पुरानी होती है बहुत हार्ड नहीं होती है जो पादों को नुकसान नहीं करती है तो वर्मी कंपोस्ट का यूज़ हम इसलिए करते हैं सेकुलिंट सोहल में अब हम इसमें एड़ करेंगे और बेस्ट इसका बेस्ट टोटली होता है बदरपूर यह मौरंग तो इसको ले लेंगे यह हमने तीन पार्ट बदरपूर का ले लिए है और इस इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसमें मिक्स करेंगे एक और इंग्रिडियन्ट जो है आल परपरस गारड़न सोयल जो कि मैंने लास्ट अपने वीडियो में बताया था कि आल परपरस गारड़न सोयल किस तरीके है प談 편 semana के Shouldui चाटी है हमें ज़्यादा पूरस मिट्टी चीए होती है जिसके लिए हम एक अलग वीडियो बना रहे हैं कि उनके लिए बहुत यू우स्फुल है जो सैक्लेंट लगाना पसंद करते हैं जो थोड़े बहुत शल्गाते हैं जेड है या कोई इस तरीके का सेकुलेंट है यह है All-Purpose Garden Soil तो जो हम लोग थोड़े बहुत एक-दो प्लैंट लगाते हैं उनको इस तरीके से अलग से स्वैल मनाने की ज़रूरत नहीं है वो All-Purpose Garden Soil में लगा सकते हैं सेकुलेंट चल जाते हैं जेड तरीके सेकुलेंट है इस तरीके के प्लैंट तो अराम से चल जाते हैं All-Purpose Garden Soil में मेरा जो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दूंगा उसको भी आप देख सकते हैं यह मैंने सारी चीजों को मिक्स किया है और उसमें All- बहुत पूरस सेकुलेंट सोयल बनके त्यार हो गया है इनमें अब आप सभी तरीके के सेकुलेंट को असानी से ग्रों कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक यू फर वॉचिंग आफ वीडियो जू पिर लॉचिंगर से कॉआ हैं उल्सके प्रों को अविक्ट करनी सेक्षण fatto्षण़ झाल, कि रीवा प्रों करेंगा थॉचिंग णेमें हैं तो सेक्षण़